Hi guys, current affairs funda में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ अभिषेक शर्मा और इस वीडियो में हम 21 फरवरी तक के सभी इंपॉर्टेंट Current Affairs कवर करने वाले हैं और एक क्वेश्चन के थ्रू ये भी जानेंगे कि फेसबुक एंड ऑस्ट्रेलियन गवर्नमेंट में क्या विवाद चल रहा है। तो वीडियो को आप अंत तक जरूर देखिएगा, काफ़ी कुछ आपको आज जानने के लिए मिलेगा। चलिए फिर करते हैं शुरुआत इस वीडियो सेशन की। हाल ही में खबरों में रहा दीघी पोर्ट किस राज्य में स्थित है? ऑप्शंस आपके सामने हैं और करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन डी महाराष्ट्र। और ये पोर्ट इसलिए खबरों में है क्योंकि अडानी पोर्ट्स ने सात सौ पंजा, सात सौ पाँच करोड़ रुपए में इस पोर्ट का अधिग्रहण कर लिया है। ये पोर्ट बैंकरप्ट हो चुका है और यह महाराष्ट्र के रायगढ़ जिले के राजपुरी क्रीक के किनारे स्थित है। साथ ही आपको जो यहाँ पर पा-, जो यहाँ पर आपको पोर्ट्स दिखाए गए हैं जिनका नाम लिखा है, ये भी आपको जानना चाहिए कि कहाँ पर है। मुंद्रा, दहेज, टूना, हजीरा ये गुजरात में है। धामरा पोर्ट ये उड़ीसा में है। मुर्मुगांव ये गोवा में है। विशाखापट्टनम एंड कृष्णपट्टनम ये आंध्र प्रदेश में है। कतुपल्ली एंड इन्नौर पोर्ट ये तमिलनाडु में है। आगे बढ़ते हैं। किस अंतरिक्ष एजेंसी ने हाल ही में अपने परसिवरेंस रोवर द्वारा ली गई मंगल की पहली तस्वीरों को जारी किया है? तो ये किया है नासा ने। नासा यानी national aeronautics and space administrations. तो इनका जो ये रोवर है जिसका नाम है परसिवरेंस, तो इसने जो है मार्स पर एक क्रेटर है जिसका नाम है जे ज़ीरो। क्रेटर ये होता है कोई भी एक डिप्रेशन, यानी जो ये दबावा हिस्सा आप देख रहे हैं ये मून पर भी हो सकता है, मार्स पर भी है, तो इसको बोलते हैं क्रेटर, डिप्रेशन। तो इसके लिए ये भेजा गया है, ठीक है। तो यहाँ पर क्या होगा, जो ये इनका जो ये परसिवरेंस है ये इस पर फॉसिल्स या फिर बायोसिग्नेचर्स इनकी मौजूदगी या इन पर रिसर्च करेगा। जो फॉसिल्स आप, आपने सुना होगा ना, तो इनके बारे में इनकी मौजूदगी, इन पर रिसर्च करेगा, इसलिए यहाँ पर ये भेजा गया है। साथ ही ये जो मार्स का ये सरफेस है इस पर ऑक्सीजन भी प्रोड्यूस करेगा। और आपको ये भी जानना चाहिए कि डॉक्टर स्वाति मोहन, इन्होंने इस सिस्टम पर काफ़ी मेहनत की है और इन्होंने attitude control and landing system, जो इस रोवर का लैंडिंग सिस्टम है और एटीट्यूड कंट्रोल है, इसको डेवलप करने में इनका सबसे बड़ा योगदान है। साथ ही आपको ये भी जानना चाहिए कि मार्स पर और कौन-कौन से मिशन भेजे हुए हैं। तो नासा ने देखिए, देखिए कई तरह के लैंडर, रोवर और ऑर्बिटर्स ये सभी काम कर रहे हैं। तो जल्दी से जान लेते हैं, आपके एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट ये रहेंगे। तो नासा का एक लैंडर है मार्स इनसाइट, रोवर है क्यूरियोसिटी नाम का, और तीन ऑर्बिटर्स भी हैं, मार्स रिकनाइसेंस ऑर्बिटर और मार्स ओडिसी और माविन। साथ ही इंडिया का कौन सा है, मंगलयान वन ऑर्बिटर, और यूरोपियन यूनियन के भी दो ऑर्बिटर्स हैं, Mars Express and Exo Mars trace gas orbiter. China का है यहाँ पर मार्स में, जो मार्स पर जो कर रहा है अपनी रिसर्च कर रहा है, तियानवेन वन ऑर्बिटर। और यूएई का क्या है, होप ऑर्बिटर। तो ये सभी मैंने आपके लिए एक, एक जगह कंपाइल कर दिए हैं ताकि आपको, अ, कन्फ्यूज़न ना हो कि मार्स पर है या कौन से प्लेनेट पर है।
साथ ही आपको ये भी जानना चाहिए कि हाल ही में चाइना का जो तियानवेन वन है, ठीक है, ये ऑर्बिटर, इसने भी मार्स की पिक्चर्स अभी सेंड की थी। आईपीएल इतिहास, आप आईपीएल इतिहास में सबसे महंगे अनकैप्ड खिलाड़ी कौन बने हैं? ऑप्शंस आपके सामने हैं और करेक्ट आंसर होगा option D, Krishnappa Gowtham. Uncapped player, इसका मतलब होता है कि ऐसा प्लेयर जो इंटरनेशनल मैच में अभी डेब्यू नहीं किया है, जो नेशनल टीम के लिए नहीं खेला है, तो ये भी भारतीय नेशनल टीम के लिए नहीं खेले हैं और इसलिए इनको अनकैप्ड प्लेयर बोला गया है। तो ये ऐसे अनकैप्ड प्लेयर हैं जिनको सबसे महंगी रकम में खरीदा गया है। तो इनको 9.25 करोड़ रुपीस में खरीदा है चेन्नई सुपर किंग्स ने। नाओमी ओसाका ने फाइनल में किसको हराकर ऑस्ट्रेलियन ओपन का खिताब जीता है? तो इन्होंने हराया है जेनिफर ब्रेडी को। तो नाओमी ओसाका ने मेलबर्न में खेले गए ऑस्ट्रेलियन ओपन के फाइनल में अमेरिकी टेनिस खिलाड़ी जेनिफर ब्रेडी को हराया है। साथ ही आपको ये भी जानना चाहिए कि ऑस्ट्रेलियन ओपन और यूएस ओपन ये हार्ड कोर्ट्स पर खेले जाते हैं, फ्रेंच ओपन ये क्ले पर खेला जाता है यानी मिट्टी पर, विंबलडन ग्रास पर खेला जाता है। और कई बार एग्जाम में ये भी पूछा गया है कि इन जो ये ग्रैंड स्लैम्स हैं ये चारों, तो इनमें सबसे ओल्डेस्ट कौन सा है, सबसे पुराना कौन सा है? तो ये है विंबलडन, उसके बाद यूएस ओपन, फिर फ्रेंच और फिर ऑस्ट्रेलियन ओपन। साथ ही आपको ये भी जानना चाहिए इनका क्रम क्या रहता है, तो साल की शुरुआत से सबसे पहले ऑस्ट्रेलियन ओपन होता है, उसके बाद फ्रेंच ओपन होता है जिसे रोलैंड गैरोस भी बोलते हैं, उसके बाद विंबलडन और उसके बाद यूएस ओपन। साथ ही आपको ये भी जानना चाहिए कि 2020 में विंबलडन जो है ये कैंसिल हो गया था। कौन सा देश यूरोपीय संघ यानी यूरोपियन यूनियन का सबसे बड़ा व्यापार भागीदार यानी ट्रेड पार्टनर बन गया है? तो ये बन गया है चाइना। तो इसका मतलब क्या हुआ कि जो यूरोपियन यूनियन सबसे ज़्यादा इंपोर्ट चाइना से करता है, आयात जो है चाइना से करता है, और यूरोपियन यूनियन का यूरोपियन यूनियन का जो थर्ड लार्जेस्ट एक्सपोर्ट सोर्स जो है, जो निर्यातक जो देश है वो चाइना है। तीसरे नंबर पर चाइना को ये एक्सपोर्ट करते हैं। यूरोपियन यूनियन की बात करें तो 27 इसमें मेंबर कंट्रीज हैं, हेडक्वार्टर्स इसका ब्रुसेल्स बेल्जियम में है। पत्रकारिता में उत्कृष्टता के लिए आईपीआई इंडिया अवार्ड 2020 किसने जीता? तो ये जीता है रितिका चोपड़ा ने। रितिका चोपड़ा इंडियन एक्सप्रेस की सीनियर असिस्टेंट एडिटर हैं और इन्होंने 2019 लोकसभा चुनाव के दौरान इलेक्शन कमीशन के सदस्यों के बीच जो कलह चल रही थी उस पर research and fact based reporting की है और इसी वजह से इनको ये अवार्ड दिया गया है। उस 14 वर्षीय लड़की का नाम बताइए जिसने ओपन वाटर में 14 किलोमीटर तैरकर विश्व रिकॉर्ड बनाया है। ऑप्शंस आपके सामने हैं और करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन ए जिया राय।
तो जीआरआई ने जो है एलिफेंटा आइलैंड से लेकर गेटवे ऑफ इंडिया, तो आपको मालूम चल गया होगा कि बात हो रही है महाराष्ट्र की। तो इसके बीच इन्होंने तीन घंटे सत्ताईस मिनट और तीस सेकंड की दूरी इसको तय किया है। तो इन्होंने इसी के साथ जो है ये वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया है और India book of records, Asian book of records, Limca book of records में इनका नाम दर्ज कर लिया गया है। केंद्रीय पर्यावरण, वन और जलवायु परिवर्तन मंत्री प्रकाश जावड़ेकर ने किस केंद्र शासित प्रदेश में अटल पर्यावरण भवन का उद्घाटन किया है? तो ये किया है इन्होंने लक्षद्वीप में। और लक्षद्वीप की अगर बात करें तो इसकी कैपिटल है कावराती और 36 आइलैंड्स का ये एक ग्रुप है लक्षद्वीप। और ये एक यूनी डिस्ट्रिक्ट, यूनियन टेरिटरी है, यानी ये खुद में ही एक डिस्ट्रिक्ट है, एक डिस्ट्रिक्ट है और लक्षद्वीप ही वह डिस्ट्रिक्ट है, उसका नाम ही, मतलब यहाँ पर कोई अलग से डिस्ट्रिक्ट नहीं है, लक्षद्वीप ही ये डिस्ट्रिक्ट है। और साथ ही आपको ये जानना चाहिए कि इसका एरिया कितना है, 32 स्क्वायर किलोमीटर, ये भी आपके एसएससी एग्जाम में पूछा गया है, तो इसको आप याद रखना। साथ ही अगर इम्पोर्टेंट यहाँ के आइलैंड की बात करें जो कभी-कभी मैच द फॉलोइंग्स में आ जाते हैं, अगर आप पीसीएस लेवल की तैयारी कर रहे हैं तो Minicoy, Pitti bird sanctuary, Kalpeni island, Agatti island, Kiltan island, Kadmat island और बंगाराम आइलैंड, ये सभी यहाँ पर काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेंगे आपके लिए। और यहाँ के एडमिनिस्ट्रेटर हैं श्री प्रफुल्ल पटेल जी। भारत का पहला आइकिया शॉपिंग मॉल किस शहर में खोला जाएगा? तो ये खोला जाएगा नोएडा इन उत्तर प्रदेश। आइकिया की बात करें तो एक स्वीडिश कंपनी है और home accessories, furniture, kitchen appliances इन सभी में डील करती है। तो इन्होंने 2018 में अपना पहला स्टोर हैदराबाद में खोला था और सेकंड स्टोर इन्होंने अपना मुंबई में खोला था और अब ये जो है नोएडा में मॉल खोलने वाले हैं। वन वेब के मुख्य वित्तीय अधिकारी यानी चीफ फाइनेंशियल ऑफिसर के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? ऑप्शंस आपके सामने हैं और करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन डी श्रीकांत बालाचंद्रन। साथ ही आपको ये भी जानना चाहिए कि जो ये वन वेब है ये एक ब्रॉडबैंड सैटेलाइट कम्युनिकेशंस कंपनी है और जिसको कि UK government and Bharti global जो कि सुनील मित्तल की कंपनी है यही इसको ऑन करते हैं। और इसके सीईओ कौन है? नील मास्टरसन और इसका हेडक्वार्टर्स लंदन में है। हाल ही में कर्नाटक बैंक ने रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया को 34.16 करोड़ रुपीस की धोखाधड़ी की सूचना दी। इस बैंक के एमडी और सीईओ कौन है? क्वेश्चन इंग्लिश में भी देख लेते हैं। Recently Karnataka bank reported rupees 34.16 crore fraud to RBI. Who is the MD and CEO of the bank?
देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर आप ये देख रहे हैं कि बैंक के आगे द लिखा है, तो इसका मतलब है, ये मैं आपके लिए थोड़ा सा इंग्लिश की बात बता रहा हूँ, काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है अगर आप इंग्लिश राइटिंग कर रहे हो। यहाँ पर द लिखा है ना, तो मैं यहाँ पर मैं ये भी लिख सकता था who is the M D and C O of the Karnataka bank, लेकिन कर्नाटका ना लिखकर मैंने यहाँ पर द लगा दिया। द जो है ये इसको डिनोट करता है कि आपने पहले जो बात कही है उसके बारे में यहाँ पर बात की जा रही है। तो द का मतलब क्या है, यानी कर्नाटक बैंक के बारे में बात की जा रही है। Who is the M D and C O of the bank, किस बैंक, कर्नाटक बैंक। तो देखिए आप इंग्लिश कितनी सुंदर लैंग्वेज है, बिना कुछ कहे ही समझ में आ जाता है। तो द इसीलिए लगाया गया है, द का द यहाँ पर इशारा कर रहा है कि कर्नाटक बैंक के बारे में बात की जा रही है। खैर आगे देखते हैं। साथ ही आपको ये भी जानना चाहिए कि जो ये कर्नाटका बैंक है इसके एमडी एंड सीईओ हैं मिस्टर महाबलेश्वर एमएस। तो इन्होंने ये कहा है कि इन्होंने जो I L and F S transportation networks है इनको जो क्रेडिट दिया है तो उसमें जो है फ्रॉड हुआ है और कितने कीमत का हुआ है, thirty four point one six crore rupees का। और कर्नाटक बैंक का हेडक्वार्टर्स का है मंगलोर में। इंडियन बैंक ने स्टार्टअप्स और एमएसएमईज के वित्त पोषण यानी फाइनेंसिंग के लिए society for innovation and development SID के साथ समझौता किया है। एसआईडी निम्नलिखित में से किस संस्थान की एक पहल है? काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। साथ ही आपके लिए ये जानना बहुत जरूरी है कि जो ये society for innovation and development है ये किसका एक इनिशिएटिव है। तो ये IISc Bangalore, Indian Institute of Science Bangalore का ये एक इनिशिएटिव है। और साथ में आपको ये भी जानना चाहिए कि इंडियन बैंक और इलाहाबाद बैंक का जो है मर्ज, मर्जर हो चुका है और इसके जो इंडियन बैंक के जो एमडी एंड सीईओ हैं इनका नाम है पद्माजा चुंदुरु। तो इन्होंने यही, अ, इंडियन बैंक का हेडक्वार्टर्स चेन्नई में है। तो इन्होंने जो ये एमओयू साइन किया है ये किस लिए किया है कि जो भी society for innovation and development के अंतर्गत जो भी स्टार्टअप्स जो नर्चर हो रहे हैं तो उनको फंड प्रोवाइड कराया जाए, ठीक है। और कितने रुपए का लोन इन्होंने एक्सटेंड किया है, फिफ्टी करोड़ रुपीज़ तक का। लार्सन एंड टुब्रो यानी एल एंड टी किस राज्य में स्थित कुडनकुलम परमाणु ऊर्जा संयंत्र की दो और इकाइयों का निर्माण करेगा? तो ये करेगा तमिलनाडु में। तो इससे एक तो आपको ये मालूम चल गया कि जो ये कुडनकुलम परमाणु ऊर्जा संयंत्र है ये तमिलनाडु में है और इसकी फाइव एंड सिक्स यूनिट का जो मेन प्लांट सिविल वर्क है इसको जो है अब एल एन टी कंस्ट्रक्ट करेगा। साथ ही आपको ये भी जानना चाहिए कि जो ये कुडनकुलम न्यूक्लियर पावर प्लांट है ये इंडिया का पहला लाइट वाटर रिएक्टर है और एल एन टी के जो सी ई ओ और एम डी हैं इनका नाम है S N Subrahmanyam. Genome Valley excellence award 2021 के लिए किसे चुना गया है? तो ये चुना गया है भारत बायोटेक को।
तो और ये किसके द्वारा दिया गया है? बायो एशिया। तो तेलंगाना गवर्नमेंट जो है हर साल एक कॉन्फ्रेंस जिसका नाम बायो एशिया है इसको ऑर्गेनाइज करती है, तो इसी के द्वारा ये अवार्ड भारत बायोटेक को दिया गया है। किस लिए दिया गया है? क्योंकि इन्होंने जो है वैक्सीन के लिए काफ़ी अच्छे रिसर्च, डेवलपमेंट और इसके कमर्शलाइजेशन के लिए काफ़ी अच्छा कार्य किया है, इंक्लूडिंग कोविड नाइन्टीन वैक्सीन। आपको पता होगा कि जो कोवैक्सीन है जो भारत में अप्रूव हो चुकी है, इसको भारत बायोटेक ने जो है नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ वीरोलॉजी के साथ मिलकर बनाया है। और भारत बायोटेक के एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर हैं डॉक्टर वी कृष्ण मोहन। अमेजॉन किस भारतीय शहर में अपनी पहली डिवाइस मैन्युफैक्चरिंग यूनिट स्थापित कर रहा है? तो ये कर रहा है चेन्नई में। तो चेन्नई में जो है इनका एक प्लांट है, वहीं पर ये जो है अपना ये मैन्युफैक्चरिंग यूनिट ओपन कर रहे हैं। और अमेजॉन इंडिया के जो कंट्री हेड हैं इनका नाम है अमित अग्रवाल। निफ्टी 200 इंडेक्स के आधार पर किस असेट मैनेजमेंट कंपनी ने भारत का पहला momentum based passively managed fund launch किया है? तो ये लॉन्च किया है यूटीआई म्यूचुअल फंड ने। तो इसमें 30 बेस्ट परफॉर्मिंग स्टॉक्स जो हैं उनको उनकी पिछली छः महीनों की परफॉर्मेंस के आधार पर पिक किया जाएगा और हर छः महीने के बाद ये इंडेक्स रिवैल्यू किए जाएंगे। भारतीय रिजर्व बैंक ने किस समूह द्वारा दीवान हाउसिंग फाइनेंस कॉरपोरेशन के अधिग्रहण को मंजूरी दे दी है? तो ये दी गई है पीरामल ग्रुप के द्वारा। तो अब जो है पीरामल ग्रुप जो है ये दीवान हाउसिंग फाइनेंस कॉरपोरेशन को जो है अधिग्रहण कर लेगा। और ये डील रही है, इसकी बिड कितनी रही है? सैंतीस हज़ार दो सौ पचास करोड़ रुपीस। साथ ही आपको ये भी जानना चाहिए कि जो ये डी एच एफ एल है, दीवान हाउसिंग फाइनेंस कॉरपोरेशन, 2019 दिसंबर में ये जो है बैंकरप्ट हो चुका था, इसको बैंकरप्ट डिक्लेयर कर दिया गया था। हाल ही में फेसबुक ने किस देश के उपयोगकर्ताओं को अपने प्लेटफॉर्म पर समाचार खोजने या साझा करने से रोक दिया है? Recently Facebook has barred users of which country from finding और sharing news on its platform. तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन सी, ऑस्ट्रेलिया। देखिए ऑस्ट्रेलिया में क्या हुआ है, यहाँ पर यहाँ की सरकार ने एक बिल प्रपोज किया है, मीडिया प्लेटफॉर्म बिल, या फिर आप इसको कह सकते हैं न्यूज़ मीडिया बार्गेनिंग कोड। देखिए आप और हम सभी जानते हैं, हम अगर हम, हम क्या करते हैं, हमारे लिए अब सोर्स क्या बन चुका है, फेसबुक या फिर ट्विटर या फिर गूगल। कोई न्यूज़ पढ़ते हैं तो हम इन्हीं को देखते हैं। आपने देखा होगा कि हम ट्विटर खोलेंगे, वहाँ से न्यूज़ देखेंगे, द हिंदू, हिंदू के बारे में, द हिंदू की पोस्ट पढ़ लेंगे वहाँ से, है ना, शॉर्ट में आ जाता है सब कुछ, वहीं से पढ़ लेते हैं। इसी तरह से पी आई बी भी जो है ट्विटर पर उपलब्ध है, फेसबुक पर उपलब्ध है, वहाँ से उनकी न्यूज़ जो है हम शॉर्ट में देख लेते हैं। तो अब इससे क्या होता है कि हम इनकी वेबसाइट ही चेक नहीं करते। आप खुद ही पूछिए, जो द हिंदू हो गया, पी आई बी हो गया, इनको हम जो ये सोशल मीडिया नेटवर्क हैं यहीं से इनको इनकी न्यूज़ हम पढ़ लेते हैं, हम इनकी वेबसाइट को ओपन नहीं करते। इनकी वेबसाइट जो है वहाँ पर एडवर्टीज़मेंट वगैरह भी आते हैं, उनको भी कोई देख नहीं पाता है, ना ही उन पर कुछ क्लिक हो पाता है। तो ऑस्ट्रेलियन गवर्नमेंट ये कह रही है कि आप जो फेसबुक है इसके न्यूज़ फीड में भी न्यूज़ दिखाई जाती है, तो ये कह रही है कि जो भी हमारे यहाँ के मीडिया आउटलेट हैं इनके लिंक जो आपके फेसबुक पर शेयर किए जाते हैं या फिर इनके जो अपने पेज बने हुए हैं, तो आप जो उनसे कमाई करते हैं उसका कुछ रेवेन्यू जो है इन मीडिया आउटलेट्स के साथ भी आप शेयर कीजिए, क्योंकि इन लोगों को इससे घाटा हो रहा है, क्योंकि सारी न्यूज़ तो वो आपके थ्रू आपके जो आपका जो नेटवर्क है वहाँ से पढ़ ले रहे हैं, तो इन लोगों को जो है घाटा हो रहा है। तो फेसबुक ने क्या किया है, फेसबुक ने जो है मना कर दिया है कि हम इनके साथ रेवेन्यू शेयर नहीं करेंगे, और जितने भी ऑस्ट्रेलियन, अ, जो न्यूज़ नेटवर्क हैं उन सभी को इसने बैन कर दिया है। कोई भी लिंक शेयर नहीं कर सकता इन न्यूज़ आउटलेट्स का, जितने भी यहाँ के न्यूज़पेपर हैं, ऑनलाइन न्यूज़पेपर हैं, तो इन सभी के लिंक इसने बैन कर दिए हैं। तो हमारे यहाँ आपने देखा होगा ना, हम फेसबुक से या फिर इंस्टा पर न्यूज़ पढ़ लेते हैं क्योंकि किसी ना किसी ने उसको पोस्ट किया होता है, क्योंकि किसी ना किसी ने उसको पोस्ट किया होता है, ठीक है। तो यही पूरा म-, अम, यहाँ पर मैटर चल रहा है। और इसी बीच जो है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से भी इन्होंने बात की है इनका सपोर्ट लेने के लिए। खैर आगे देखते हैं कि क्या होगा इस बारे में। अब देखते हैं प्रीवियस असाइनमेंट क्वेश्चंस के answer. Donimalai mine is in which state? Karnataka. Serum Institute of India is located in which city? Pune. Which city is often called the vaccine capital of India? Hyderabad. What is the new name of the IPL team Kings 11 Punjab? Punjab Kings. Who was appointed as the first female and first African head of the World Trade Organization यानी WTO? Doctor Ngozi Okonjo, ये नाइजीरिया की है। अब देखते हैं आज के असाइनमेंट क्वेश्चंस। इससे पहले फ्रेंड्स, अगर आपको हमारा कंटेंट अच्छा लगता है, हमारा एक्सप्लेनेशन अच्छा लगता है, तो आप वीडियो को लाइक जरूर किया कीजिए। Where is the Shivneri Fort located? What is the capital city of Seychelles? Chandoli National Park is in which state? Where is the National Institute of Virology located? Where is the headquarters of OPEC, Organization of Petroleum Exporting Countries, located? तो इन पांचों क्वेश्चंस के आंसर आपको हमें कमेंट बॉक्स में बताने हैं। अगर आपको एक क्वेश्चन का आंसर भी आता है तो वो भी आप हमें कमेंट बॉक्स में जरूर से बताइए। साथ में फ्रेंड्स, आप इन सभी जो हमारे Current Affairs की PDF है विथ फुली एक्सप्लेनेशन, आप इनको अब डाउनलोड कर सकते हैं और इसके लिए आपको एक बहुत कम चार्ज देना होगा। अगर आप वीकली हमारे डाउनलोड करना चाहते हैं PDF तो उसके लिए टेन रुपीज़ आपको देने होंगे। अगर आप मंथली PDF हमारा, अ, हमारी चाहते हैं Current Affairs की तो उसके लिए आपको थर्टी रुपीज़ देने होंगे। लेकिन सबसे अच्छा आपके लिए ये है कि आप वन ईयर का एक पूरा प्लान ले सकते हैं टू फोर्टी नाइन रुपीज़ में।
तो इसके तहत क्या होगा, जितनी भी हमारी स्टैटिक जीके की आगे आगे वीडियो आने वाली हैं, हमारी बैंकिंग अवेयरनेस की वीडियोज़ आने वाली हैं, ठीक है, तो इन सब की PDF भी आपको प्रोवाइड हो जाएगी। और हमने स्टैटिक जीके की जो पिछली वीडियोज़ बनाई हुई हैं उसकी PDF आपको मिलेगी, मंथली Current Affairs आपको मिलेंगे। तो जितना भी जो भी हम अपलोड करेंगे, स्टैटिक हो चाहे वो बैंकिंग से जुड़ा हो, सभी आपको PDF उसकी प्रोवाइड होगी एक साल तक। और इसका चार्ज आपको देना होगा टू फोर्टी नाइन रुपीज़। और साथ में फ्रेंड्स यहाँ पर Current Affairs की प्लेलिस्ट दी गई है, इसको आप ज़रूर देखें और अपने दोस्तों के साथ व्हाट्सएप एंड टेलीग्राम पर शेयर करें, लाइक करें और कमेंट करके ज़रूर बताएं कि ये वीडियो आपको कैसी लगी। Thank you guys.